मुकाबला स्टार्ट, मुकाबला स्टार्ट। इन सबका सवाल है आज, बहुत बढ़िया सवाल है। तीन बच्चे भाग लिए हैं, जिनमें दो बच्चे हैं, एक कह लिया जाए कि बच्चा है भाई, यानी कि दो छात्रा और एक छात्र हैं। कहने का मतलब सवाल हम सबको बता दे रहे हैं कि सवाल क्या है। दो अंकों की एक धनात्मक संख्या की अंकों का गुणनफल बीस है, संख्या में से नौ घटाने पर अंकों के स्थान बदल जाते हैं, संख्या ज्ञात करना है। बहुत बढ़िया सवाल है। स्टेप काट के जितना छोटा हो सके उतना छोटा में सबको हल करना है। जितना कम समय में हल करेंगे विजय घोषित किया जाएगा और भाई बढ़िया पुरस्कार दिया जाएगा। इस समय जो कि तीन लोग हैं, एक छात्र दो छात्रा, क्या करें, जितने लोग थे सब धराशायी कर लिया जाए। चाहे बालिकाएं हैं, बालिकाओं में मात्र दो ने हाथ उठाया, बालकों में एक, वो भी बालिका में है जो राइट हैंड यानी कि एकदम दाएं साइड में गुड़िया नाम है इनका, बीच में है कोमल और एकदम बाएं साइड में है अमित जी। सवाल कंप्लीट, सवाल कंप्लीट, दो लोगों का कंप्लीट, इधर से कोमल इधर से गुड़िया भी कंप्लीट शायद। सवाल लग चुका है। सवाल देखिए, तीनों का सवाल कंप्लीट हुआ। अब तीनों का सवाल जांच पर किया जाएगा, चेक किया जाएगा किनका सत्य है किनका असत्य, किनको पहला दिया जाएगा, किनको दूसरा, किनको तीसरा, किनको पहला, किनको दूसरा, किनको तीसरा। इसमें से कोई चुने सबका सत्य है क्या? या बिटिया कबूल करते हैं कि हमारा गलत है। कोमल भाई अपना गलती स्वीकार कर लेना भी अच्छी बात है। गुड़िया आपका आंसर है ना मिला बिटिया, और आप संतुष्ट हैं, यानी कि भाई विजय के हकदार ये बन रहे हैं।
सर जी संतुष्ट है।
क्यों भाई, ये दोनों लोग कह लिया जाए कि धराशायी हो गए भाई। <laughs> चलिए भाई, चलिए फैसला अब हम सवाल लगाकर करेंगे, नहीं तो नहीं तमाम लोग बैठे हैं, उसकी फैसला ये लोग स्वयं करेंगे। चलिए सवाल नंबर हम चलते हैं पार्ट टू में, सवाल नंबर फाइव से स्टार्ट करते हैं। बिटिया किताब दीजिए, बिटिया किताब दीजिए। देखिए सवाल नंबर फाइव है आपका, बढ़िया सवाल। दो अंकों की एक धनात्मक संख्या के अंकों का गुणनफल बीस है। दो अंकों की दो अंकों की, इधर सुनिए, दो अंकों की एक धनात्मक संख्या के अंकों का गुणनफल बीस है। दो अंकों की संख्या है, इधर से देखिए, जैसे दस से लेकर निन्यानवे तक कई अंकों वाली संख्या है? दो अंकों वाली संख्या। इसी में से कहा गया है कि दो अंकों वाली, भाई दो अंकों वाली एक संख्या है, उनका गुणनफल कितना है? बीस है। दो अंकों की धनात्मक संख्या के अंकों का गुणनफल बीस है, संख्या में से नौ घटाने पर, पता नहीं दस से लेकर निन्यानवे, पता नहीं कौन सी संख्या है, कहा गया है कि उसी संख्या में से कितना घटाया जाता है? नौ घटा दिया जाता है तो उनका अंकों का स्थान बदल जाता है। यही दिया ना भाई, दो अंकों की एक धनात्मक संख्या के अंकों का गुणनफल बीस है, संख्या में से नौ घटाने पर अंकों का स्थान बदल जाते हैं तो संख्या ज्ञात कीजिए। एक जादूगर की तरह है ना भाई। लीजिए बिटिया, देखिए इधर, सुनिए सुनिए सवाल में ना भाई, बहुत बढ़िया सवाल है। दो अंकों की, दो अंकों की संख्या हमें लेना है, दो अंकों की संख्या हमें बनाना है। दो अंकों की संख्या हमने लिखा दस से निन्यानवे तक, इसी में से दो अंकों की संख्या के अंकों का गुणनफल, जैसे देखिए इधर दस, दस, ग्यारह, ऐसे तमाम अंक हैं, जैसे बारह अंकों का गुणनफल, अंक माने जैसे हमने बारह लिया, बताइए इन्हीं के बीच में है, इनका गुणनफल करेंगे, अंकों का गुणनफल मतलब कि एक गुणे दो। बात आप समझ लेना भाई, जैसे इसी में से समझ लीजिए पैंतालीस लिया, संख्या क्या लिया पैंतालीस, तब अंकों का गुणनफल कितना हो जाएगा? चार गुणे पाँच बीस। बोले भाई, अगर अंक भाई इसी में से संख्या हमने लिया उनतीस, संख्या दो अंकों वाली संख्या, बताइए दस से निन्यानवे के बीच में भाई यह उनतीस कई अंकों वाली है? दो अंकों वाली संख्या, और अंकों का गुणनफल इस समय कितना हो रहा है? दो गुणे नौ बराबर अट्ठारह आ रहा है, आ रहा है ना भाई। ऐसे ही सवाल में कहा है कि दो अंकों की कोई देखिए आप सब कह रहे हैं कि एक चर से लगाइए, एक चर से हम लगाएंगे, एक चर से जानने का प्रयास कीजिए। देखिए इधर एक चर से अगर एक संख्या हमने मान लिया, एक संख्या हमने मान लिया कितना यक्स, जैसे इसी को क्या मान लिया यक्स, एक संख्या हमने माना यक्स, दूसरा कितना हो जाएगा बीस बटे यक्स। बोले भाई दूसरा अगर निकालना है तो गुणा के रूप में है तो बटे में होगा। जैसे देखिए चार चार पाँच है यहाँ पर, चार गुणे पाँच बराबर बीस है, अगर एक संख्या हमने मान लिया यक्स, तब दूसरा कितना हो सकता है? दूसरी संख्या तो आप जान रहे हैं पाँच है ना भाई, लेकिन कैसे निकालेंगे? देखिए अगर दूसरी संख्या निकालना है तो यक्स क्या करेंगे, इनका बटे कर देंगे बीस बटे यक्स। पहली संख्या अगर यक्स तो दूसरी संख्या वाई, बीस बटे यक्स होगी। बोले भाई बीस बटे यक्स, किसी को दिक्कत? अगर एक संख्या यक्स दूसरी संख्या बीस बटे यक्स, किसी को परेशानी? ऐसे मान बटे कैसे हो रहा है आप देख रहे हैं। जैसे या देख देखिए, जैसे यहाँ पर हमने लिया बारह संख्या है, अगर एक संख्या यक्स लेंगे तो दूसरा कितना होगा, बारह बटे यक्स होगा। अंक देखिए अंकों का गुणनफल इस समय बीस कहा गया है, बीस कहा गया है ना भाई। अगर एक संख्या यक्स तो दूसरा बीस बटा यक्स, अंकों का गुणनफल करेंगे तो कितना आएगा, बीस है, यक्स यक्स कैंसिल बीस। बोले भाई, और क्यों बटे हो रहा है वह भी फिर से जानिए, फिर से जानिए। अगर कहा गया है कि दो संख्या, अगर भाई अगर एक संख्या हमने यक्स माना, दूसरा निकालना है दूसरी संख्या, दोनों संख्याओं का गुणनफल पता है बीस है, दोनों संख्याओं का गुणनफल पता है कितना, बीस है। एक खनी हम मान भाई मान लिया यक्स, तब दूसरी संख्या कितना होगा, बीस बटे यक्स। किसी को परेशानी, किसी को परेशानी नहीं होनी चाहिए। तब देखिए दूसरी संख्या पता चल गया कितना भाई, बीस बटे यक्स। तब अगर हम संख्या बनाएंगे, संख्या बनाएंगे तब दूसरी तब भाई तब इन दोनों संख्या से बनने वाली संख्या भाई कहा गया है कि जो, जो दोनों अंक थे ना भाई उनसे संख्या का निर्माण हुआ है, जो दोनों अंक थे उनसे संख्या का निर्माण हुआ है। संख्या कैसे बनेगा, संख्या बराबर ना भाई, संख्या बराबर लिखा जाता है दहाई वाले में दस के गुणा, इकाई वाले में एक गुणा करेंगे हम। जौन इकाई में एक का गुणा, जौन दहाई में भाई दस का गुणा करेंगे हम। देखिए अब हम सवाल स्टार्ट कर रहे हैं। इतना तो समझाने का सिलसिला था, समझाने का सिलसिला था, आप जानिए। देखिए माना, माना सवाल नंबर आपका पाँच है। माना देखिए कहा गया है, एक बार हम फिर सवाल पढ़ दे रहे हैं, सवाल एक बार हम फिर से पढ़ दे रहे हैं। क्या कहा गया है कि दो अंकों की, दो अंकों की, दो अंक कहा है इसमें से, दो अंक कहा है, चाहे जौन इकाई का अंक मान लीजिए, चाहे जौन दहाई का अंक, कोई दिक्कत नहीं है। अब सवाल पर चल रहे हैं हम, देखिए इधर से, दो अंकों की संख्या के अंकों का गुणनफल कितना है, बीस है, यही कहा है साक्षात, साक्षात यही कहा है ना भाई। देखिए दो अंकों की एक धना, दो अंकों की, फिर जानिए अंक का मतलब अंक या इकाई का अंक या दहाई का अंक हुआ। दो अंकों की और पच्चीस क्या है संख्या, इकाई का अंक पांच, दहाई का अंक दो, चाहे जितना भाई तो मान रहे हैं अभी। अब देखिए दो अंकों की, दो अंकों की, अंक का मतलब हमने बताया यह इकाई का अंक और यह दहाई का अंक। दो अंकों की एक धनात्मक संख्या के अंकों का गुणनफल, अंकों का गुणनफल कितना है, बीस है। अंकों का गुणनफल बीस है। जो अंकों का गुणनफल दो गुणे पाँच, उम्र बीस दिया है, इसमें हमने पच्चीस लिया था, तब इस समय अंकों का गुणनफल कितना होगा, दस ना भाई। अगर इसमें, अगर इसमें माना इकाई का अंक अगर चाहे जौन मान लिया जाए, चाहे दहाई वाला मान लिया जाए, कहने का मतलब यह है, तो अगर एक नहीं मानेंगे तो अगला निकलेगा, जिसे आप कहें वैसे को माना, माना, माना किसे माने हम, चलिए अच्छा, इकाई का अंक, माना इकाई का अंक यक्स, तब, तब दहाई का अंक, दहाई का अंक कितना होगा भाई। फिर से जानिए, माना इसमें इकाई का अंक कितना मान लिया, यक्स, तब अगर यहाँ यक्स लिखेंगे ये तो दहाई हुआ, किस क्या माने इकाई का अंक, इकाई का मतलब इकाई दहाई, इकाई की जगह यक्स माना, तब यहाँ पर पच्चीस दुई था ना भाई, तब यह दहाई होगा, दहाई का मान निकालने के लिए दस बटे यक्स, दस बटे यक्स, ऐसे ही दहाई का अंक कितना होगा, बीस बटे यक्स। किसी को परेशानी बोले भाई। देखिए माना इकाई का अंक यक्स, तब दहाई का अंक बीस बटा यक्स होगा कि नहीं भाई।
अरे भाई जैसे चार पाँच पैंतालीस बराबर बी, चार पाँच संख्या मान लिया, इसमें इकाई का अंक यह हुआ, इकाई का अंक, इकाई का अंक यह और दहाई का अंक यह है ना भाई। और अंकों का गुणनफल, अंकों का मतलब इकाई और दहाई का गुणा कीजिए, गुणनफल कितना है बीस। अगर इसमें चाहे दहाई मानिए चाहे इकाई मानिए कोई दिक्कत नहीं है। अगर हमने इकाई को कितना माना यक्स, इनके जगह यक्स रखा, तब दहाई का मतलब निकालना है आपको, इधर तो बीस तो है, दहाई बराबर बीस बटे यक्स होगा कि नहीं होगा? होगा। माना इकाई का अंक यक्स, तब दहाई का अंक बीस बटे यक्स, यक्स देखो अब संख्या कितना बन जाएगा, अब संख्या, अब संख्या कितना बन जाएगा, संख्या, संख्या का मतलब हम बताए थे दहाई वाले में दस का गुणा होता है, इकाई वाले में एक का गुणा। अब संख्या, संख्या कितना हो जाएगा, देखिए संख्या कैसे बनता है फिर से बता दें भाई। जैसे पैंतालीस संख्या है, अगर इकाई की देखा दहाई की जगह कौन है, इकाई दहाई, दहाई की जगह चार है, मतलब कि दस के गुणा चार में जौन दहाई की जगह रहेगा उसमें दस का गुणा, जौन इकाई की जगह रहेगा उसमें एक का गुणा। देखा इकाई दहाई प्लस इकाई में एक गुणा, अगर इसे हल करेंगे इसे भाई दस चौक चालीस पाँच पैंतालीस ही आएगा ना भाई, ऐसे ही वह संख्या बन रहा है। माना इकाई का अंक यक्स, तब दहाई का अंक बीस बटा यक्स। अब संख्या कितना हो जाएगा, अब संख्या का मतलब जौन दहाई है उसमें दस का गुणा कीजिए, जौन इकाई है उसमें एक का। दहाई कौन है भाई, यह, इसमें दस का गुणा करेंगे, दस का गुणा करेंगे, दस गुणे बीस बट्टे यक्स और इकाई का यह है प्लस यक्स, तब संख्या इतना हो जाएगा। अब प्रश्नानुसार प्रश्न में कहा गया है, यहाँ तक किसी को परेशानी, यहाँ तक अच्छा कई लोग समझे थोड़ा भाई। देखिए सबसे बड़ी चीज पूछे, बहुत आराम से चल रहे हैं, एक ही सवाल आप लगाएंगे तो हजार सवाल आप सेट कर सकते हैं, हजार सवाल। अब देखिए किसी को दिक्कत, किसी को दिक्कत। अब देखिए अगर एक जुआल और था, अगर हम दहाई वाला माने होते तो भाई दहाई वाले को यक्ष मानते, तब हमके यहाँ पर दस यक्ष लिखते, तब आपके लिए और फायदेमंद रहा ना भाई। अगर दहाई के जगह यक्ष मानते तब इकाई वाला कितना आ जाता, बीस बटे यक्ष। बोले भाई, तब आपको यहाँ दस यक्ष प्लस बीस बटे यक्ष हो जाता। बोले भाई, वो आपके लिए और बेटर था, लेकिन क्या जो हो गया सो सही है। अब देखिए प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार अब यहां पर जादू चलेगा भाई। अब देखिए इतना, अब देखिए इतना प्रश्ना, प्रश्नानुसार प्रश्न में कहा गया है, क्या कहा गया है, इस संख्या में, इस संख्या में कितना नौ घटा दिया जाए। यहाँ भाई इस संख्या में क्या किया जाए, नौ घटा दिया जाए तो अंकों का स्थान परस्पर बदल जाता है। एक जादू की तरह लीजिए दवा ठीक हो जाइए। भाई डॉक्टर के पास लोग जाते हैं, दवा खाते हैं और ठीक हो जाते हैं। बोले भाई ऐसा इसमें कहा गया है कि इसमें से अगर नौ घटाएंगे तब इसमें इकाई और दहाई का स्थान बदल जाता है। बात आप समझना भाई, जवन आप इकाई में देखा, जवन आप दहाई में, जब आपका दहाई के स्थान पर है वह इकाई के स्थान पर हो जाएगा और इकाई वाला दहाई के स्थान पर हो जाएगा। कब? जब इसमें से आप नौ घटाएंगे तब। बोले भाई प्रश्नानुसार दस गुणे बीस बटे यक्स धन यक्स माइनस नौ, इसमें से नौ घटाए तब कहा गया है कि इनका स्थान पलट गया है। जौन दस का गुणा आप इसमें किए हैं, अब दस का गुणा इसमें कीजिए। बोले भाई दस का गुणा दस यक्स होगा, देखिए स्थान पलट गया, दस का गुणा अब बीस बटे भाई इसमें किए थे, अब इसमें करेंगे हम, तब भी दस यक्स और यहाँ पर क्या बचा इकाई, अब इकाई की जगह हो जाएगा बीस बटे यक्स। जवन इकाई था वह दहाई बन गया, जवन इकाई था यक्स वह दहाई बन गया, माने दस का गुणा इसमें कीजिए और इकाई वाले में एक का गुणा करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, किसी को परेशानी। बस हल कीजिए, यक्स का मान निकालिए, यक्स का मान निकालकर संख्या में रख दीजिए आंसर। बोले भाई अब देखिए हल करना आपके बाएं हाथ का एक भाई खेल है। अब देखिए यक्स का गुणा इसमें कर दें, यक्स का गुणा इसमें कर दें, यक्स तो इन, इतने का बटा है। देखिए बीस का दस में गुणा कितना, दो सौ, यक्स का इसमें गुणा यक्स स्क्वायर, किसी को परेशानी, यक्स का इसमें माइनस नौ यक्स और सब का बटे यक्स लिखा, और इस साइड का यक्स का गुणा इसमें दस यक्स स्क्वायर प्लस बीस तो है ही, और सब का बटे यक्स, यक्स से यक्स कैंसिल। बोले भाई बस सबको एक साइड कर दीजिए, हल कीजिए। अब देखिए बराबर यहाँ साइड ज़ीरो रखा, बराबर बराबर दाएँ साइड वाला हम पहले लिख लें भाई, दस यक्स स्क्वायर प्लस बीस प्लस बीस, ये सब उस साइड, तब हो जाएगा माइनस दो सौ माइनस यक्स स्क्वायर और प्लस नौ यक्स। किसी को परेशानी? अब देखिए दस यक्स स्क्वायर में से एक यक्स स्क्वायर निकल रहा है तो कितना बचेगा भाई? नौ नौ यक्स स्क्वायर और और क्या बचा? प्लस नौ यक्स बचा, माइनस एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी बराबर ज़ीरो। नौ से कट रहा है ना भाई, इसीलिए नौ कॉमन ले लीजिए, तब यक्स स्क्वायर प्लस यक्स नौ दूनी यानी कि बीस बराबर ज़ीरो। अब नौ का ज़ीरो में भेज देंगे भाई ज़ीरो, और इसका गुणनखंड करेंगे, ऋण कह रहा है कि घटा के लिए कितना? एक, पंचौका बीस, पंचौका बीस, पाँच में से चार निकालेंगे एक, यक्स स्क्वायर प्लस पाँच माइनस चार बगल में यक्स माइनस बीस बराबर ज़ीरो। यक्स स्क्वायर अंदर गुणा प्लस का और यक्स का, पाँच यक्स माइनस चार यक्स माइनस बीस बराबर ज़ीरो। कॉमन लेंगे यक्स, यक्स धन पाँच माइनस चार कॉमन लेंगे, यक्स धन पाँच बराबर शून्य, यक्स धन पाँच और यक्स माइनस चार बराबर शून्य। यक्स धन पाँच जब गुणनखंड के रूप में ज़ीरो तो अलग अलग ज़ीरो, ऋण पाँच यह क्या होगा? अमान्य, अमान्य। अब देखिए अगला वाला यक्स माइनस चार बराबर ज़ीरो, यक्स बराबर चार, यक्स बराबर चार हमसे नहीं पूछा गया है, हमसे क्या पूछा गया है? संख्या। अगर पूछ भाई संख्या निकालने के लिए यह यक्स का मान संख्या वाला कहाँ है? यहाँ है। यक्स की जगह क्या रखेंगे? यहाँ रखेंगे। संख्या हमसे पूछा गया ना भाई, संख्या पूछा गया है, हम यहीं सेट कर दे रहे हैं। देखिए इतना, अतः संख्या, संख्या बराबर संख्या निकालना है, संख्या यही लिखे हैं। संख्या देखिए दस गुणे बीस बटे यक्स था, यक्स की जगह कितना निकाले हैं? चार, चार रखा और प्लस यक्स की जगह चार ना भाई, कटाएँगे चार पंचे चार पंचे बीस, भाई पाँच के दस में गुणा पचास, पचास चार चौवन आएगा, यही आपका आंसर। कहीं दिक्कत? कहीं दिक्कत नहीं होना चाहिए। जगह कम था लेकिन आप सब समझदार हैं, नवयुवक हैं, इसीलिए देख रहे होंगे भाई कहीं त्रुटि नहीं। और बहुत बढ़िया सवाल, यह एक चर में लगाया गया है, दो चर में, दो चर में भी इस सवाल को आप लगा सकते हैं। अब सवाल नंबर अगला देखिए, छठा सवाल नंबर आपका छठा, बिटिया किताब दीजिए। छठा सवाल, छठा सवाल आपका है, एक धन पूर्णांक का वर्ग उस पूर्णांक के नौ गुने से बाईस अधिक है, पूर्णांक ज्ञात कीजिए। एक धन पूर्णांक का वर्ग, ऋण पूर्णांक नहीं, धन पूर्णांक। पूर्णांक के विषय में पहले वास्तव, पहला वाला चैप्टर था वास्तविक संख्याएं, उसी में बहुत बताया गया है धन पूर्णांक और ऋण पूर्णांक, यानी कि कहा गया है कि धन पूर्णांक यानी धनात्मक उत्तर होना चाहिए। एक धन पूर्णांक का वर्ग, इधर देखिए, एक माना धनात्मक पूर्णांक यक्ष है, माना धनात्मक पूर्णांक यक्ष है, तब इन धनात्मक पूर्णांक का वर्ग कितना होगा, यक्ष स्क्वायर। इधर देखिए, एक धनात्मक पूर्णांक यक्ष माना, तब इनका वर्ग कितना होगा, यक्ष स्क्वायर। अब कहा है आपकी किताब में, एक धन पूर्णांक का वर्ग उस पूर्णांक के नौ गुने से बाईस अधिक है, इनका वर्ग इनसे, इनसे नौ गुना से बाईस ज्यादा है। बोले भाई, ये बेचारू इतना कम है, इनका नौ गुना करते तब वो हिसाब किताब बराबर नहीं होता। बात समझिए, फिर से, फिर से समझिए। जैसे गदेला कहा जाता है तो तुराई के बोल देते लोग, बात नहीं समझ पाते। ऐसे किताब के बात जे समझे वो सवाल लगाए। किताब समझ ले तुतुराई के बोलत हैं। लड़की कौन के लिए कौन शब्द बोला जाता भाई? तुतली, तोतली, तोतली शब्द में जैसे गदेला भाई तोतली शब्द में बोल देते हैं, उनका बात जो समझे वो काम कही जाता है। ऐसे ही सवाल में शुभम जी, सवाल में कहा गया है, देखिए एक देखिए एक धन पूर्णांक का वर्ग, एक धन पूर्णांक, इधर देखिए माना एक धन पूर्णांक का यक्ष है, माना माना एक धन धन पूर्णांक यक्स है, यक्स है तथा धन पूर्णांक, धन पूर्णांक का वर्ग, धन पूर्णांक का वर्ग कितना हो जाएगा? यक्स स्क्वायर होगा। कहीं दिक्कत? माना एक धन पूर्णांक यक्स है, तब धन पूर्णांक का वर्ग कितना होगा? यक्स स्क्वायर। अरे भाई एक धन पूर्णांक छह मान लिया, अब इनका धन पूर्णांक का वर्ग कितना हो जाए? छत्तीस। बोलो भाई, एक धन पूर्णांक नौ मान लिया, इनका वर्ग इक्यासी। बतावा कौन ज्यादा बा, वर्ग वाला कि बिना वर्ग वाला? ऐसे ही सवालों में बोला है। देखिए इधर, एक धन पूर्णांक का वर्ग उस पूर्णांक के नौ गुने से बाईस अधिक हैं। इनकर एक है, ये कितना है? इनकरे देखा, इनकरे नौ गुना से बाईस ज्यादा है। नहीं, इनका जो धन पूर्णांक रहा उनका नौ गुना करत है तबो इनकरे बराबर ना ही पहुंचत है, तबो देखत है ये बाईस ज्यादा है। अब कैसे हम बराबर करी भाई? अनके जी बराबर कैले बा, गर्दन ऐसे ऐसे हिला रहे हैं, ऐसे ऐसे मतलब भाई, हाँ शुभम जी इसे आप सेट कर सकते हैं, बोलिए। चले आइए, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार सेट करना है एक लाइन का, आप सेट कीजिए बस, आप सेट कीजिए बस। कहा गया है कि यह पूर्णांक, पूर्णांक का वर्ग है ना भाई, जो पूर्णांक लिए हैं यह नौ गुना कर रहे हैं तब वो अब इनके बराबर नहीं है, यह ज्यादा है, कितना? बाईस ज्यादा है। अब कैसे बराबर होगा, अब हमारे मित्र बताएंगे। अरे लिखिए आप, बस केवल लिखिए मित्र, केवल लिखिए। आपकी सिस्टर भी देख रही हैं यहाँ पर, आंखें देखिए निकल चुकी है इनकी कि भाई साहब का कहीं त्रुटि न हो जाए। जाइए भाई, अब इनको पहचाना जाएगा कहाँ तक सत्य है कहाँ तक असत्य है। गुड़िया या सत्य है? सत्य है भाई, बहुत जादूगर की तरह बनाए हैं भाई, सही लगा भाई बनाए हैं। देखिए कहा गया है और सत्य है, जब गुड़िया ने कह दिया सत्य है तो सत्य हो सकता है, भाई का पक्ष लिया भाई। देखिए इन्होंने बनाया यक्स स्क्वायर बराबर नौ यक्स प्लस बाईस। अब देखिए इधर इधर देखिए, कहा गया है उस संख्या का वर्ग, जैसे एक यक्स माना इनका वर्ग यक्स स्क्वायर। अगर संख्या हम छह लेते, अगर छह लेते तो वर्ग कितना? छत्तीस। कहा गया है आपकी किताब में इनका वर्ग, इनका वर्ग या संख्या का नौ गुने से ये बाईस ज्यादा है ना भाई। या संख्या में नौ का गुणा करते ही तब वो देखत है ये कितना ज़्यादा रहे बाईस, यानी कि संख्या में बाईस ज़्यादा रहे, चाहे बाईस उसमें से घटा दीजिए चाहे बाईस इसमें जोड़ दीजिए ना भाई। बिटिया कहीं दिक्कत? कहा गया है अगर देखिए, अगर कहा जाए यह यह संख्या का अगर हम देखिए चार गुना कर दें, यह संख्या का चार गुना करेंगे कितना होगा? चौबीस। तब वो देख भाई, तब वो देख रहे हैं कि यह कितना ज्यादा है, बारह, बारह ज्यादा है। फिर समझिए, अगर इस संख्या का हम चार गुना कर दें तब चार गुणे छह यानी कि चौबीस, तब वो देख रहे हैं कि वर्ग वाला कितना ज्यादा है, बारह। ऐसे ही सवाल दिया गया है, ऐसा ही सवाल दिया है ना भाई। तब बराबर का भाई हम देखा इस संख्या में चार का गुणा किया चौबीस आया, तब वो देख रहे हैं बारह है, वर्ग वाला ज़्यादा है, तब क्या करेंगे बारह इसी में जोड़ देंगे, चाहे बारह इसमें से घटा दीजिए। बोले भाई, कहने का मतलब प्रश्नानुसार आएगा आपका कई गुना का है, नौ गुना, नौ यक्स, नौ गुना किया संख्या का तो वह कहती यक्स स्क्वायर, तब वो देखा बराबर यह नहीं आ रहा है, बल्कि यह कितना ज्यादा है, बाईस ज्यादा है। यह ज्यादा है तो बराबर का चिन्ह नहीं होगा, बल्कि बाईस इधर ज्यादा है तो चाहे बाईस इसमें से घटा दें चाहे बाईस इसमें हम जोड़ दें। अब देखिए यह संख्या है, यह नौ यक्स किया, नौ गुना किया, तब वो हिसाब किताब बराबर नहीं है, यह बाईस ज़्यादा है तो बाईस इसमें जोड़ दिया, तब यह हिसाब किताब बराबर, बराबर का निशान हल करेंगे, यक्स का मान निकलेगा, वही हमसे पूछा गया है ना भाई। बस अब देखिए यक्स स्क्वायर माइनस नौ यक्स माइनस बाईस बराबर जीरो। बाईस का ऐसा खंड कीजिए, ऋण कह रहा है कि घटा के लिए कितना नौ, अरे भाई ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह में से दो घटाएंगे नौ आएगा, कहीं दिक्कत? बस गुणनखंड कीजिए, यक्स का मान निकालिए, आंसर।
यक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह माइनस दो बगल में यक्स माइनस बाईस बराबर शून्य। यक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह यक्स प्लस हो जाएगा दो यक्स माइनस बाईस बराबर ज़ीरो। कॉमन लिया हमने यक्स यक्स माइनस ग्यारह प्लस दो कॉमन लिया यक्स माइनस ग्यारह बराबर ज़ीरो। यक्स माइनस ग्यारह कॉमन मिल लिया यक्स धन दो बराबर ज़ीरो। एक बार यक्स धन दो बराबर ज़ीरो, यक्स बराबर माइनस दो। आपके किताब में बोला था धन पूर्णांक संख्या, इसीलिए यह उत्तर नहीं होगा ना भाई, यह उत्तर नहीं होगा। अगली बार यक्स माइनस ग्यारह बराबर ज़ीरो, यक्स बराबर ग्यारह, यही आपका सॉलिड आंसर, यही आपका सॉलिड आंसर यक्स बराबर ग्यारह। अब भाई लिख दीजिए कि अतः वह धन पूर्णांक संख्या क्या होगा, ग्यारह। अतः वह धन पूर्णांक संख्या कितना होगा, ग्यारह। अगर आप देखिए हम चेक कर दे रहे हैं, चेक भी आप कर सकते हैं। ग्यारह का देखिए इनका वर्ग करेंगे ग्यारह का तो एक सौ इक्कीस, और अगर वह संख्या कितना लिए थे हम ग्यारह, तब वो देखा एमन अगर नौ का गुणा करेंगे इस संख्या में निन्यानवे आएगा, निन्यानवे, तब वो देख रहे हैं कि वह संख्या कितना ज़्यादा है, बाईस ज़्यादा है, बाईस इसी में जोड़ेंगे तब जाकर इनके बराबर आएगा। सवाल आप चेक कर सकते हैं कि सत्य है या असत्य। अब अगला सवाल आप देखेंगे, सवाल नंबर सात, सवाल नंबर सात, ऐसी ऐसी दो संख्याएँ ज्ञात कीजिए, ऐसी दो संख्याएँ ज्ञात कीजिए जिनका योग सत्ताईस है और गुणनफल एक सौ बयासी है। लपटिया, दो संख्याओं का योग, इधर देखिए, दो संख्याओं का योग, इधर देखिए, दो संख्याओं, माना एक यक्स एक वाई, दो संख्याओं का योग कितना, बीस मान लिया। अगर एक खिनी के मान लिया पंद्रह बा, तब अगला वाला कितना हो जाए, पंद्रह एम से घटाओ, पंद्रह यक्स की जगह पंद्रह रखा, अगर यक्स बराबर पंद्रह माना तब पंद्रह वहाँ साइड ले जाएंगे तो वाई का मान आ जाता है। बोले भाई अगर यक्स की जगह पंद्रह तब वाई बराबर आ जाए कितना, पाँच। बोले भाई अगर ये दोनों का योग दिया है, अगर उसमें से एक मान लिया जाए, अगला निकालने के लिए क्या करेंगे हम, घटाकर। बोले भाई दो संख्याओं का योग सत्ताईस है, अगर एक ही यक्स माना दूसरा सत्ताईस माइनस यक्स, कहने का मतलब यह है।
चाहे इनसे माने चाहे गुड़ा वाले से माने, गुड़ा वाले से भी लगा सकते हैं। अगर एक एम मान देखो गुणनफल कितना दिया है बयासी, अगर एक यक्स माना और दूसरा एक सौ बयासी बटे यक्स, बोले भाई दो ही तरीका से हम लगा सकते हैं सवाल को इसके, एक ही चर में एक ही चर से दो ही तरीका से, किसी को परेशानी, लेकिन योग वाला आपको सरल पड़ेगा। माना एक संख्या यक्स तो दूसरा सत्ताईस माइनस यक्स। अरे भाई दो संख्याओं का योग दस है, दो संख्याओं का योग दस है, अगर एक संख्या सात तो दूसरा तीन, दस में से सात निकालेंगे तीन आएगा ना भाई। माना माना एक संख्या एक संख्या यक्स तब तब दूसरी संख्या सत्ताईस माइनस यक्स होगा। अब प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार कहा गया है कि दोनों जने का गुणनफल एक सौ बयासी बा, माने यक्स का गुणा कर सत्ताईस माइनस यक्स में गुणनफल कितना बा एक सौ बयासी। किसी को परेशानी? बोले भाई यहाँ तक बोले भाई। कहा गया है कि एक संख्या यक्स तो दूसरा कितना हो जाएगा, होगा भाई सत्ताईस माइनस एक्स, और दोनों का गुणनफल कितना है एक सौ बयासी। बस हमसे क्या पूछा है वह संख्या ज्ञात कीजिए, माने यक्स का मान पूछा है, यक्स का मान अब इनका गुणा करेंगे तो सत्ताईस x minus x square minus एक सौ बयासी बराबर जीरो। आपको यह माइनस देखकर डर लग रहा होगा ना भाई, माइनस कॉमन ले लीजिए, माइनस कॉमन तब चिन्ह सबका बदल जाएगा, यह प्लस में हो जाएगा, यह प्लस में हो जाएगा, ये रहने दीजिए, यह लिखिए पहले यक्स वाला माइनस सत्ताईस यक्स और प्लस एक सौ बयासी बराबर जीरो, ऋण के यहाँ जीरो में, ऋण भाई ऋण के जीरो में भेजा, एक सौ बयासी का खंड कीजिए, धन कह रहा है कि जोड़ के लिए आइए कितना सत्ताईस, एक सौ बयासी का खंड कीजिए, धन कह रहा है कि जोड़ के लिए आइए कितना सत्ताईस।
चौदह तेरह, चौदह तेरह एक सौ बयासी, चौदह तेरह एक सौ बयासी, चौदह में तेरह जोड़ेंगे सत्ताईस, यक्स स्क्वायर माइनस चौदह धन तेरह बगल में यक्स एक सौ बयासी बराबर ज़ीरो। माइनस के यक्स के अंदर गुणा, जब गुणा करेंगे भाई तो यक्स स्क्वायर माइनस चौदह यक्स माइनस तेरह यक्स प्लस एक सौ बयासी बराबर ज़ीरो। जोड़ा बनाकर कामन यक्स माइनस चौदह माइनस तेरह कामन, तब यक्स माइनस चौदह बराबर ज़ीरो, यक्स माइनस चौदह कामन यक्स माइनस तेरह बराबर ज़ीरो। आएगा यक्स माइनस चौदह बराबर ज़ीरो, यक्स बराबर चौदह, अगला आएगा यक्स माइनस तेरह बराबर ज़ीरो, यक्स बराबर तेरह होगा आंसर। अब क्या धन ऋण कुछ संख्या कहा है, क्या पूछा हमसे? संख्या, संख्या तेरह चौदह, तेरह का अतः हिंदी में लिख दीजिए, अतः संख्या है तेरह, भाई तेरह या चौदह होंगी, तेरह या चौदह होंगी बस। हाँ, जय घात है तय उत्तर होगा, जय घात है तय, देखे घाते दुई है ना भाई, यक्स घाते दुई, यहाँ पर यक्स का दुई मान निकलेगा तेरह और चौदह। अगर यह घाते नहीं होता तो एक ही उत्तर लेते तेरह या चौदह। यहाँ पर भाई घाते दो है, यानी कि यक्स का दो मूल आएगा, तेरह और चौदह। बस इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप नए।